Hello everyone, this is Rupali. आप सभी का स्वागत है guru shiksha चैनल में। तो इस सेशन के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, देखिए Supreme Court का ऑर्डर आया, आप सभी को पता है कि b.ed versus BTC, b.ed versus BTC जो कंट्रोवर्सी चल रही है कि b.ed वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो पेपर वन नहीं दे सकते हैं या प्राइमरी से उन्हें बाहर निकाल दिया गया है। अब ये पूरा सिनेरियो क्या था और Supreme Court के ऑर्डर के बाद NCTE, National Council for Teacher Education, उनका क्या कहना है कि b.ed अभ्यर्थी जो हैं क्या वो एक से पाँच के लिए योग्य हैं या नहीं है, इसी को ही हम लोग जान लेते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मन में अभी भी डाउट चल रहा है। तो ये एक न्यूज़पेपर की कटिंग है। देखिए इसमें क्या लिखा है कि कोर्ट के ऑर्डर के बाद NCTE ने अपना b.ed, जो b.ed स्टूडेंट्स हैं, छात्र हैं, एक से पाँच के लिए पेपर दे सकते हैं या नहीं, तो उनके लिए NCTE ने भी अब ऑर्डर पास कर दिया है कि वो योग्य नहीं है। 2018 तक NCTE भी मना कर रहा था कि b.ed वाले स्टूडेंट्स को प्राइमरी से बाहर ही रखते हैं, बट फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक निकाला, तो 2018 के बाद से b.ed वाले जो स्टूडेंट्स हैं प्राइमरी के लिए एलिजिबल हो गए थे। अब दोबारा से फिर कंट्रोवर्सी चालू कर दी गई, तो इस वजह से अब जो फाइनल नोटिस Supreme Court के ऑर्डर के बाद जो आया है कि b.ed स्टूडेंट्स जो हैं वो फर्स्ट टू फिफ्थ का मींस कि प्राइमरी से वो बाहर कर दिए गए हैं। पूरा ये कटिंग जान लीजिए कि क्या लिखा है। प्राइमरी स्कूल में शिक्षक नियुक्ति को लेकर 11 अगस्त को Supreme Court का फैसला आया था और उसके आने के बाद राष्ट्रीय अध्यापक प्रशिक्षण परिषद की ओर से बड़ा अपडेट आ चुका है कि जो NCTE ने भी सभी राज्यों का साफ-साफ कहा है कि b.ed अभ्यर्थी प्राथमिक विद्यालयों के लिए बिल्कुल भी मान्य नहीं है। अब b.ed जो स्टूडेंट्स कर रहे हैं अब वो पेपर टू के लिए एलिजिबल होते हैं। It means कि अपना प्राइमरी, वो primary first to fifth class के लिए बाहर कर दिए गए हैं। शिक्षक पाठ्यक्रम के स्वरूप को देखा जाए तो b.ed पास आउट, आउट अभ्यर्थी कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए अंत नहीं रखते हैं, मींस कि वो अब योग्य एलिजिबल नहीं रहते हैं। तो ये साफ साफ NCTE ने आपको ऑर्डर दे दिया है। साथ ही में Supreme Court का भी ऑर्डर आ गया है और ये दैनिक भास्कर मीन्स रांची का है, ये जो बता दिया है कि b.ed वाले जो स्टूडेंट्स हैं अब वो हर एक राज्य में ही एप्लीकेबल हो जाएगा। तो जो भी b.ed स्टूडेंट्स हैं अब वो अपने मन से डाउट निकाल दें कि वो प्राइमरी का पेपर देंगे, ठीक है। तो आपको जो अब मेहनत करनी है, अगर आप लोग b.ed के बाद सीटेट देंगे तो सीटेट के लिए अंदर आपको जो पेपर की प्रिपरेशन करनी है वो है आपका पेपर टू। अब एक ही पेपर को फोकस होके अच्छे से पढ़ लो तो आप लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा।
राइट। अब देखो उसमें भी साफ बताया है कि एनसीटीई ने 28 जून 2018 को जारी नोटिफिकेशन में कक्षा 1 से 5 तक में शिक्षक बनने के लिए b.ed को न्यूनतम योग्यता में सम्मिलित कर लिया था। जो जो मैं आपको 2018 की बात कर रही थी, तब एक गैजेट आया था, उसी में 28 जून को उन्होंने बोल दिया था कि b.ed वाले एलिजिबल होंगे। पर जो अब Supreme Court का ऑर्डर आया है 11 अगस्त को, उसके अनुसार यही बताया गया है कि ये जो ऑर्डर था, ये जो अधिसूचना थी, उसको खारिज कर दिया गया है, राइट। तो अब आप लोग पेपर टू के लिए एलिजिबल हो, बाकी टीजीटी पीजीटी के लिए हो, पीआरटी से बाहर निकल गए हैं b.ed स्टूडेंट्स। तो इसमें घबराओ मत, ऐसी चैलेंजेस आपको मिलते रहेंगे ज़िंदगी में, बस आपको आगे बढ़ना है, अपना गोल क्लियर रखो और उस गोल तक पहुंचने की तैयारी करो, इतना करना है। ऐसे अपडेट्स तो आपकी लाइफ में हर दिन आएंगे, चैलेंजेस हर दिन आप लोग फेस करोगे। तो इस मुद्दे को इशू ना बनाकर हमें आगे मेहनत करनी है, आगे के पेपर्स को क्लियर करना है, right. Thank you so much. इससे रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो या कोई भी अपडेट या फिर कुछ भी आपको लग रहा हो कि आप आ, मतलब कहीं पे डाउट है, तो आप लोग मुझे इसी वीडियो के नीचे व्हाट्सएप कर दीजिएगा। व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे आप लोग कमेंट्स भी कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर भी प्रोवाइडेड है, right. Thank you so much. बाकी अपडेट्स के लिए आप लोग Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना, एस्पायरिंग टीचर्स के नेम से है। Thank you so much.